नमस्कार दोस्तों, MMS news 24 में मैं फरीद खान आपका स्वागत करता हूं। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव का आगाज हो चुका है और आज हम मौजूद हैं खातेगांव विधानसभा क्षेत्र में। यहां से भारतीय जनता पार्टी ने तीसरी बार आशीष शर्मा को अपना प्रत्याशी बनाया है। दो बार आशीष जी 2013 और 2018 में उम्मीदवार रहे हैं और विजय भी रहे हैं। तीसरी बार फिर भारतीय जनता पार्टी ने उन पर भरोसा जताया है। हम आशीष जी से जानते हैं कि आखिर उनकी महत्वाकांक्षी जो योजनाएं हैं या अपने खातेगांव कन्नौद विधानसभा क्षेत्र को लेकर उनकी तैयारियां क्या हैं। भैया, सबसे पहले तो आप ये बताएं कि जनता तीसरी बार आप पर आशीष क्यों लुटाएं?
हमने लगातार काम किया है। पिछले दोनों विधानसभा चुनावों के साथ ही वर्ष 2003 से लगातार भारतीय जनता पार्टी इस विधानसभा क्षेत्र में काबिज है और उसका परिणाम आज विधानसभा के सकारात्मक विकास के रूप में हमें देखने के लिए मिल रहा है। 2013 के पहले इस विधानसभा क्षेत्र में कोई सिंचाई परियोजनाएं नहीं थी। आज तीन तीन सिंचाई परियोजनाओं पर काम चल रहा है। नेशनल हाईवे की हालत बहुत ख़राब थी, आज फोर लेन का काम चल रहा है, रेलवे लाइन का काम चल रहा है, कॉलेज बिल्डिंग नहीं बनी है, हॉस्पिटल बिल्डिंग नहीं बनी है, सीएम राइज स्कूल मिले हैं। इसके अलावा भी जो आधारभूत विकास की संरचनाएं आवश्यक होती हैं वो हमने खातेगांव विधानसभा क्षेत्र में करने का विकास किया है। शासन की योजनाओं का लाभ हर व्यक्ति तक पहुंचे, इसलिए लगातार रात्रि चौपाल लगाकर, जन समस्या निवारण शिविर लगाकर, विकास यात्राओं के माध्यम से हमने जनता की समस्या के निवारण के लिए कारगर उपाय किए हैं। और इस कारण से मुझे लगता है, मुझे विश्वास है कि आने वाले समय में पुनः इस विधानसभा क्षेत्र से भाजपा जीतेगी।
अच्छा, आपको एक विरासत के रूप में ये विधानसभा क्षेत्र मिला है क्योंकि आपके स्वर्गीय पिताजी भी यहाँ से विधायक रहे हैं। उनके कुछ ऐसे सपने जो आप लेकर चल रहे हैं कि इस खातेगांव को, इस कन्नौद क्षेत्र को उन सपनों से जोड़कर उसको विकसित किया जाए, क्या है?
देखिए, लगातार भारतीय जनता पार्टी संगठन में काम करते हुए, चाहे पार्षद के रूप में हो, नगर पंचायत अध्यक्ष के रूप में हो, युवा मोर्चा जिला अध्यक्ष के रूप में हो, विभिन्न दायित्वों का निर्वाह करते हुए भारतीय जनता पार्टी ने मुझे 2013 में इस विधानसभा क्षेत्र से प्रत्याशी बनाया और विधानसभा के समस्त मतदाताओं की आकांक्षाओं के अनुरूप विकास के जो कार्य उनकी आवश्यकता है, जैसे खिलाड़ियों की, हमारे इस विधानसभा क्षेत्र में राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के कई खिलाड़ी हैं, इसलिए खातेगांव में एक भव्य स्टेडियम का हम निर्माण कर रहे हैं जिसमें रात्रिकालीन मुकाबले भी हो सकेंगे। इसलिए जनप्रतिनिधि का कर्तव्य होता है कि जन आकांक्षाओं के अनुरूप वो विकास की योजनाएं बनाए और उन योजनाओं को क्रियान्वयन के लिए काम करें।
अच्छा भैया, जैसे कुछ होते हैं बागी और कुछ होते हैं भीतरघाती, आपको भी कहीं ना कहीं पिछले कई चुनावों में दोनों जो जो चुनाव लड़े आपने या नगर नगर आपने नगर का जो चुनाव लड़ा था, कई चीज़ें आपने फेस की है। इस बार भी स्थिति कुछ ऐसी लग रही है, तो उस चीज़ को आप कैसे फेस कर रहे हैं, आप थोड़ा सा बताएं।
भारतीय जनता पार्टी में कोई कार्यकर्ता बागी नहीं है, सब कार्यकर्ता हमारे साथ हैं।
और उन्हीं की बदौलत तो हम चुनाव जीतते हैं। हमारा कार्यकर्ता मजबूत है, बूथ पर सशक्त रूप से काम करता है और किसी प्रकार का भी कोई भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता पार्टी के खिलाफ काम नहीं कर रहा है, सब पार्टी के साथ काम कर रहे हैं।
दीपक जोशी जी आपके सामने हैं, आपने उनके साथ काम किया है, अब किस रूप में एक कैंडिडेट आपसी में प्रतिद्वंदी के रूप में सामने है, तो कैसे क्या है आपका थोड़ा सा?
देखिए, जब तक वो भारतीय जनता पार्टी में थे तब तक भाजपा के कार्यकर्ता थे, हमारे नेता थे, लेकिन आज वो कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार के रूप में है, इसलिए एक विपक्षी दल के उम्मीदवार के रूप में जिस तरह से चुनाव लड़ा जाता है उसी तरह हम उनके सामने चुनाव लड़ रहे हैं।
अच्छा, और कुछ ऐसी कुछ चीज़ें हैं जो जनता के लिए आप कुछ लेकर आएंगे, जैसे रेल की बात आपने कही, देवा अपने यहाँ पर रेल कब तक आ जाएगी, कुछ ऐसा बताएं।
2025-26 तक मुझे उम्मीद है कि इंदौर बुधनी रेल लाइन का मार्ग काम पूर्ण हो जाएगा और हम यहाँ पर रेलगाड़ी का परिचालन होते हुए देखेंगे।
ये थे हमारे साथ आशीष शर्मा जी, जिन्होंने रेल की बात कही, बीजेपी की जोड़ने की बात कही। अब ये तो जनता ही 17 नवंबर को तय करेगी कि फैसला होता है क्या। नमस्कार।